हेलो बच्चों नमस्कार आप सभी बच्चों का देव क्लासिस में स्वागत है आज हम आपको बताएंगे अब क्रियाओं के बारे में रियक्षान क्या होता है जब और कैसे प्राप्ट करते हैं यह मोस्ट इपॉर्टिंट है और आपके हर वर्ष पूछी जाती है वोड़ी में का क्या होता है इसमें दिया हुआ है एथैनौल की ऐसट क्रियाओं design लेकिन जाती यह पर जब शोपस्थिती का यह कहाँ प्लस होगा यहां पर लगाएंगे जिसे एथेनौल को चारी प्रमेगनेट से क्रिया कराई जाती है तो यह उपस्थिती का मतलब तेर के निसान के उपर नीचे जो पस्थिती हम लगाते हैं उपस्थिती से एथेनौल का सुत्री क्या होता है सी टू एजपाइब ओयज क्या होता है सी टू एजपाइब ओयज प्लस हमेंट यानी ऑख लिए लिए ऊपस्थिती नहीं है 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 क्या होता है क्या होता है क्या होता है क्या होता है पोटैसियम पर मैगनेट का सुद्र अब देखिए आगे क्या बनेगा तीर कंडिशन लगाना जारूरी है इसमें और उपन नीचे चारी और पोटैसियम पर मैंगनेट अब हम देखिए क्या लगाएंगे यह पे इसमें कार कितने एदर तो हम पहले देंगे सी में मेरा कि ends ए फ्री थी हो ओ गया और दूसरा यह हो गया हमारी कार सब्सक्रावल ब सब्सक्राइब नलड़ है एक पर कित्ने हो रहा है सबस्क्राइब कर रहे हैं दो प्लस और यहां पर देखना है कि आक्सीजन इंग है दो और एक तीन आपक्स नाइं तो हां यहां पर कितने अक्सिजन हुए है भी दोग्सिजन कितने यह बचें एक अुदू मैं बचा और है टो अगर आपको समझ में नहीं आता है तो इनकी कांटिंग अलग अलग लिख लिए जैसे की यहां पर कार्वन कितने हैं तो अलग कर यहाँ प्यागी दो हाइट्रोजन बच रहे हैं एक और सिजन बच रहें तो क्या होगा प्लेस एस टू ओ एस टू ओ होता है जल और आपका यह है क्या है इससे क्या होगा पुछ सूत्र भी याद हो जाएंगे एश्टिक अम्र और यह आपका जल रहा है और अब दूसरी अब क्रिया है जो हमारी देखियो उसमें पूछ रहा है सोरी के प्रकास में सोरी के प्रकास में मेथेन एवं क्लोरीन गैस को मिस्रित करते हैं यानि जब सोरी के प्रकास में हम मेथेन और क्लोरीन गैस को क्या करेंगे मिक्स यानि मिस्रित करेंगे सोरी के प्रकास में मेथेन का सूत्र हमारा क्या होता है सीयाच फोर प्लस क्या करना है हमको क्लोरीन गैस को मिस्रित करना है है अब यहां पर हमें क्लोरीन के साथ क्या कर देना है मिश्चरित कर देना है क्या करना है मिश्चरित कर देना है अब हमें देखना है जब यहां पर तो और घो कुछ नागा होता है तो इसको क्या बोलते हैं नाउजात शाएक कार्बन जैसे नाउजात हाइड होता है और अगसीजन हो जाता है उसी प्रकार से थी होता है अब देखे इदर क्या निपे रहे हं और एक क्यों कितने है और लिए क्योंकि पिकलोगी से कि क्या हो जाता है तो दो 2 सारी कि स्यूती हो ले 100 लिक्यान फॉस कि इस इसे लिखना है यदे दोनों संख्या तो लगा देते हैं किया कर देंगे यहां पिर देंगे pro इन आपको पहली बता दिया है अब देखती है है अगली अबकरिया यहां पर क्या है अगली अग्रिया है मेथेन का दहन कराया जाता है अभी हमने आपको जोब क्रिया बताई थी उसमें क्या था मेथेन को क्लोरीन गैस से मिस्रित करना था क्या करना था मेथेन को क्लोरीन गैस से मिस्रित करना था अब हम आपको जोब क्रिया बताने जा रहे हैं उसको मेथेन का दहन करना है क्या करना है मेथेन का दहन कराएंगे मेथेन का सूत्र क्या होता है CH4 अभी हमने आपको उपर मेथेन का क्या होता है CH4 सिर्फ मेथेन का दहन कराना है है कि इसमें दिया हुआ है मेथेन बैन कराना है मेथेन का सूत्र क्या होता है जैसे कि भी मैंने आपको लिए चिछ4 द कि अहलंगे डहन है कि मतलब होता है जलाना जलना आक्सिजन के साथ ऑसीजन क्या है है आक्सिजन का स्थोत्र क्या होता है ओ टू प्लास ओ तो फिर हम इनका दहइन करा देंगे तो यहां पर हो जाएगा टू लगा देंगे कित सिफ ओ-टू से कुछ अपकिरिया नहीं बन पारी है जब हल नहीं होती जेब करिया तो वहां पर हम 2 या 3 फोर लगा देते हैं तो यहां पर क्या लगाना हमको लगाना है अब देखते हैं आगे क्या बनेगा दिया है और यहां से ओडू ले लिया है तो क्या बन गया प्लेस बच्चों आप सोचे क्या बनेगा दो सेकंड शोचने का टाइम दे रहे हैं आप कमेंच के माध्यम से बताईए कि क्या बनेगा अब हमारा यहां पर क्या बने गा क्या बछरा एक कार्बन था तो हमने ड़क दिया यहां पर आक्सीजन कितने हैं और आक्सीजन कितने हैं दो healthy oxygen की मात्रा पराबर हुई तो हम क्या लगादेंगे लगादेंगे दो लगादेंगे तो ієभ लान पराफित होगा गी कि चरी होगे यह उन्य क्या हो गईарт हैS रहांती कि यह क्या होगई संथे फ्रनेफ Turns फिसमें समीय करण पूस्ते आसान सब्erkर्णावन वारे Св Fields करें बहुत किया आसान है और जिन बच्छों ने नय हों तो सब्सक्राइब कर दीजए जो अभे तेक सब्सक्राइब ना किये हो आप सब्सक्राइब कर दें लाइक करें ज्यादा से जाद अबने दोस्तों को भी सेर करें ताकि सब्सक्राइब वीडियो का लाब उठा सके क्योंकि एक्जाम बहुत नजदीक है इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टन अब करिया सारी चाट के वीडियो बनाय हुए है चलिए देखते हैं अगली अब क्रिया क्या है अगली हमारी क्या है देख लीजिए इसमें पूछ रहा है इधिल एल् इसलिक गल्वर का सूत्र होता है इथिल एलकोहल का सूत्र क्या होता है अब हमने ये भी पहली प्रेंट बताया सूत्र क्या होता है इसलिए इस तो सब्सक्राइब स्टी गम्र का सूत्र क्या होता है अब हमने यह भी पहले उपक्रिया में बताया है क्या होता है CS3 COOH आप हमको अब क्लिया कराना है तो यहां पर हम सांद्र S2S4 की उपरस्पिती में कराएंगे किसके सांद्र S2S4 अब देखिए इसमें क्या बनाएंगे आगे कि शीटू एजभाइब और यह जो अब कराने पर देखना है कि आगे क्या बनेगा अब हम जैसा कि यहां पर CS3 दिया हुआ है वैसे सिधे CS3 लिख देंगे CH3 अब COO CS3 के बाद हम क्या लेंगे COO COO क्या ले लिया COO आप है हमारा यह जैसे हमने COO इतनी पूरा ले लिया है CS3 COO अब हम यह लेंगे C2S5 OS पूरा ले लेंगे क्या करेंगे C2S5 क्या है CS3 COO हमने यहां का इतना पूरा ले लिया आप क्या ले लेंगे C2S5 OS पूरा यह जैसे हमने यहां का ले लिया आप क्या लेंगे C2S5 OS पूरा ले लिया हमें दो हाइंडीव बन जाएंगा यह हो जाएगा इधिलल को पूष्प्रमारन से अगली घ्रिया नहीं क्या होगी झाल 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 झाल